Hello everyone, welcome back to the achievers zone. आज compound interest का जो पार्ट डिस्कस करने वाला हूँ यह है चैलेंजिंग क्वेश्चंस का पार्ट। और जैसा कि मैंने आप लोगों से लास्ट पार्ट पे डिस्कस किया था कि आज के क्वेश्चंस में कुछ नए कॉन्सेप्ट सीखेंगे, ऐसे तरीके होंगे जिनसे आप compound interest के क्वेश्चंस को कर पाएंगे सेकंड्स में, स्लैब मेथड से भी जल्दी, और बहुत ही सॉलिड तरीके होने वाले हैं। लास्ट में कुछ मिसलेनियस क्वेश्चंस होंगे बहुत ही अच्छे, तो बिल्कुल लास्ट तक एक एक क्वेश्चन को आप लोग यहाँ पर समझेंगे, करने की कोशिश करेंगे और साथ साथ आंसर देंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट होगा हमारे डिस्क्रिप्शन से, जो डिस्क्रिप्शन आप लोग ऑलरेडी जानते हैं। मेन पॉइंट समझ लें कैसे इस क्लास का मैक्सिमम प्रॉफिट ले सकते हो। तो आपको वीडियो शुरू से लास्ट तक देखना है, तभी आपको कुछ यहाँ पर प्रॉफिट मिल पाएगा। आधे अधूरे वीडियो से कुछ प्रॉफिट होना नहीं है। फिर आप नोट्स भी बना सकते हैं, बट वीडियो देखने के बाद, वीडियो के साथ साथ नोट्स नहीं बनाने हैं। वीडियो के साथ साथ आप कॉपी पेन लेकर बैठें, सॉल्व करें, फिर दोबारा देखते हुए आप नोट्स भी बना सकते हैं और रिस्पेक्टिव ग्रुप्स को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिससे आपको एक प्रॉपर गाइडेंस मिल जाएगा। सभी के डिस्क्रिप्शन पे मैंने लिंक दे दिए हैं। साथ ही साथ जिन टॉपिक्स को आप पढ़ना चाहते हैं, चाहे वो प्रेजेंट टॉपिक से रिलेटेड हो या फिर उन टॉपिक से रिलेटेड जो मैं पहले ही पढ़ा चुका हूं, तो प्लेलिस्ट सेक्शन को विजिट करें, जहां पर आपको इससे रिलेटेड बाकी सारी की सारी चीज़ें मिल जाएंगी। सो वहां पर भी आप चीज़ों को जरूर चेक करें। बिल्कुल सीक्वेंस वाइज चीज़ें आपको मैंने वहां पर दी हुई हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं डायरेक्टली क्वेश्चन से। तो देखिए ये क्वेश्चन आपके सामने है। बोला गया a sum of rupees six thousand is deposited for three years at five percent per annum. छः हज़ार रुपये हैं, तीन साल के लिए चक्रवृद्धि ब्याज की पाँच प्रतिशत दर पे जमा करे गए। फिर बोला difference between compound interest for three years and two years will be what. अच्छा, तीन साल के लिए कुछ ना कुछ compound interest होगा, दो साल के लिए भी कुछ ना कुछ compound interest होगा। तो यहाँ पर कहना ही चाहते हैं कि भाई तीन साल और दो साल के compound interest का डिफरेंस क्या होगा। Principal six thousand, timing three years, तो तीन साल तक जाने पे तीन साल का जो compound interest होगा उसका और दो साल का जो compound interest होगा उसका डिफरेंस क्या होगा। अब इसको सॉल्व करें, because solve करने पे काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है स्टूडेंट्स को। ये कई स्टूडेंट्स के लिए टाइम टेकिंग होता है और वो टाइम टेकिंग होने का भी एक रीज़न होता है कि आपके पास प्रॉपर इसका कॉन्सेप्ट नहीं होता। आप स्लैब मेथड के थ्रू थ्री इयर्स निकाल सकते हैं कि भाई जो भी अमाउंट है उसका हमने थ्री इयर्स का निकाला, कुछ इस तरीके से इसके स्लैब्स बनेंगे और आंसर आ जाएगा। फिर आप इसमें से टू इयर्स को लेना है तो आप ये ले लेंगे, ठीक है, और थ्री इयर्स पूरा ये था। आपसे इनका जब डिफरेंस पूछा जाता है तो आप ये बचे हुए पार्ट को निकाल देते हैं कि भाई ये कुछ हमारे पास डिफरेंस होगा। आप इस चीज़ को आसानी से निकाल सकते हैं, ठीक है ना। तो तीन साल दो साल का डिफरेंस निकाल सकते हैं, बट ये मेथड यहाँ पर काफ़ी लेंदी होता है, तो एक्चुअल करना कैसे है इसको वो आपको समझ में आना चाहिए। अभी जल्दी से पहले तो सॉल्व करें और कमेंट करें। पहला ही क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसके बाद हम लोग इस पर और चीज़ें समझेंगे। तो जल्दी से भाई आंसर कमेंट करो, क्या होगा, क्या सेवेंटी फाइव होगा या थर्टी पॉइंट सेवन फाइव या three three zero point seven five या फिर थ्री सेवेंटी फाइव। अब यहाँ पर कुछ रेशियोज होते हैं यार, वो रेशियो आपको थोड़ा याद है ना तो आप चीज़ों को बहुत ही अच्छे से बहुत ही आसानी से यहाँ पर कर पाते हो।
प्रिंसिपल छः हज़ार है, ठीक है, रेट पाँच परसेंट है, टाइमिंग थ्री इयर्स की है। अब पता दिक्कत क्या होती है कि स्लैब मेथड काफ़ी लेंदी होता है, आपको दो साल का निकालना है, तीन तो कंफर्टेबल होता है, आप निकाल सकते हो आराम से। तीन साल का निकालना तो भी है, चार साल का निकालना है तो निकालना पॉसिबल है, बट टाइम टेकिंग होता चला जाता है ये, और वैल्यू थोड़ी और अगर टफ हो गई तो और भी दिक्कत होती है। तो यहाँ पर जो तरीका बताऊंगा ना वो कहीं पर भी वर्किंग हो जाएगा, कहीं पर भी काम करेगा। तो कुछ चीज़ें मेरे भाई ज़रा यहाँ पर आप लोग समझ लीजिए क्या है, बहुत ही अच्छे से समझिएगा। थोड़ा सा बेसिक पहले आपको बता दूं। जैसे मान लीजिए कोई एक पर्सन है, ये bank जाता है और bank में पैसा डिपॉजिट करता है अपना टेन थाउजेंड, ठीक है, समझिएगा इस चीज़ को, कॉपी पेन अभी साइड पर रख दें, केवल समझे। टेन थाउजेंड bank ने कहा ठीक है भाई आपको जो रेट ऑफ इंटरेस्ट देंगे वो हम टेन परसेंट देंगे। तो पर्सन ने कहा ठीक है भाई पैसा जमा कर लो और देखेंगे हम इसको दो तीन चार पाँच या कितने साल हम लोग यहाँ पर रख सकते हैं। तो स्लैब मेथड के अकॉर्डिंग आपको सॉल्व करना आता है, मैं डायरेक्टली चीज़ यहाँ बताता हूँ। अगर कभी भी आपको टू ईयर का यहाँ पर इस पर इंटरेस्ट निकालना हो तो आप यहाँ पर कहते हैं कि रेशियो में याद रखना है टू वन। थ्री ईयर का अगर निकालना हो तो आप कहते हैं यहाँ रेशियो याद रखना है हमें थ्री थ्री वन। और अगर फोर ईयर्स का निकालना हो तो फोर ईयर्स के केस में रेशियो के हम लोग याद रखते हैं फोर सिक्स फोर वन, ठीक है। टू ईयर्स के लिए टू वन, थ्री ईयर्स के लिए थ्री थ्री वन और फोर ईयर्स के लिए फोर सिक्स फोर वन। अब इसका मतलब क्या है जरा इस चीज़ को समझें। जैसे कि अगर मुझसे कहा गया कि दो साल पे इंटरेस्ट क्या रहेगा, तो आप स्लैब मेथड से चेक कर लीजिएगा और आपको यही आंसर ही मिलने वाला है। प्रोसेस समझिए, जो प्रिंसिपल दिख रहा है ना टेन थाउजेंड, आप इसका आर परसेंट निकालिए, जितना भी आर परसेंट है। तो दस हज़ार का दस परसेंट कितना होता है, क्या ये वैल्यू हज़ार होती है? अच्छा, ये पहले साल तक था, एक साल और आगे जाना है तो आप फिर से आप इसका आर परसेंट निकाल दीजिए, तो हज़ार का दस परसेंट कितना होगा, सौ होगा। अगर आपको एक साल और आगे जाना होता तो फिर से आप इसका निकाल देते दस परसेंट, तो ये कितना होगा यहाँ पर दस होगा। और अगर फिर से एक साल और आगे जाना होता तो फिर से इसका दस परसेंट निकाल देते। ये डिपेंड करता है आपको कहाँ तक जाना है। जैसे फर्स्ट केस की अगर हम बात करें टू ईयर्स का, तो मुझे केवल दो पार्ट तक ही रहना होगा, आपको आगे निकालने की जरूरत नहीं है। केवल आप थाउजेंड लिखेंगे, मीन्स प्रिंसिपल का आर परसेंट, ये जो आपने लिखा है, और फिर इस पे एक साल और आगे बढ़ना है तो फिर से इसका आर परसेंट टेन परसेंट निकाल दें। आर परसेंट क्लियर रहेगा, ये आपको पता होना चाहिए, हमेशा फिक्स रहेगा। अब क्या करना होता है, देखिए इस टू का इस थाउजेंड से मल्टीप्लाई होगा, तो क्या मैं यहाँ पर बोल सकता हूँ ये आपके लिए टू थाउजेंड हो जाएगा, प्लस इस वन का इस हंड्रेड से मल्टीप्लाई होगा, तो क्या मैं इसको हंड्रेड बोल सकता हूँ? और आप में से कई लोगों का आंसर आ गया होगा, लगभग सभी का आ गया होगा यार कि ये जो पैसा हमारे पास बन रहा है ये इक्कीस सौ बन रहा है। क्या बात क्लियर है? दो साल क्लियर है? चलो तीन साल पे काम करें। रेशियो का यूज कैसे होगा, यही रेशियो अपने को यहाँ पर समझना है। देखो भाई तीन साल के केस में क्या होगा, इधर देखिएगा, थ्री थ्री वन रेशियो दिखाई दे रहा है, यूज कैसे करना है देखो, इस थ्री का मल्टीप्लाई ऊपर लिखे थाउजेंड से, कितना होता है यहाँ पर थ्री थाउजेंड, प्लस ये जो थ्री दिखाई दे रहा है इसका मल्टीप्लाई ऊपर लिखे हंड्रेड से, जो जस्ट ऊपर वैल्यू लिखी होती है भाई इसी से होता है, तो थ्री इंटू हंड्रेड कितना हो जाएगा, थ्री हंड्रेड हो जाएगा। प्लस इस वन का मल्टीप्लाई किससे होगा, ये जो इसके ऊपर लिखी वैल्यू है क्या है टेन, तो यहाँ से जब मल्टीप्लाई कराएंगे तो वन इंटू टेन कितना हो जाएगा, टेन ही हो जाएगा। इन सभी को ऐड कर लेंगे तो थ्री इयर्स का compound interest आ जाएगा। तो ये आता है थ्री थ्री वन जीरो, तैंतीस सौ दस। तो क्या ये तीन साल का compound interest आ गया? बात समझ में आई है? अब बारी आती है चार साल का compound interest निकालने की, तो इसके लिए कुछ चीज़ें समझ लें, थोड़ा साफ सफाई कर लो यार, कि बहुत सारी चीज़ें मैसी हो रही हैं ना। चलो फोर सिक्स फोर वन इसका यूज़ करना है अपने को चार साल के लिए, तो क्या होगा भाई मेरे, समझो जरा, कलर फिर से चेंज करो, आज बिल्कुल कलरफुल लिखना है अपने को, ये लेते हैं आपकी बात, ठीक है। तो फोर सिक्स फोर वन यहाँ पर देखो मेरे भाई क्या होने वाला है, इसके रेशियो को उठाया, रेशियो है इसका फोर सिक्स फोर वन और रिस्पेक्टिव वैल्यूज ऊपर क्या लिखी है, फोर के साथ देखो क्या लिखा है थाउजेंड, तो ये हो जाएगा फोर थाउजेंड। सिक्स के ऊपर जस्ट क्या लिखा हुआ है देखो हंड्रेड, तो ये क्या हो जाएगा आपके पास सिक्स इंटू हंड्रेड सिक्स हंड्रेड। फोर के ऊपर क्या लिखा हुआ है देखो टेन, तो ये कितना हो जाएगा आपके पास फोर्टी, और वन के ऊपर कितना लिखा हुआ है वन, तो यहाँ पर वन इंटू वन तो वन ही हो जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा आपके लिए फोर सिक्स फोर वन, ठीक है, फोर सिक्स फोर वन छियालीस इकतालीस। तो ये इसका आंसर हो गया। समझ में आया कैसे आपने टू ईयर थ्री ईयर और फोर ईयर का निकाला? तो इसको ध्यान रखते समय बस आपको केवल इतना सा याद रखना है कि रेशियो दो साल के लिए कितना होगा टू वन, तीन साल के लिए कितना होगा थ्री थ्री वन, चार साल के लिए कितना होगा फोर सिक्स फोर वन। इस रेशियो को आप लोग याद रखें, इसके आगे एग्जामिनर नहीं जाता, rarest of the rare case में जाता है, और अगर जाता भी है तो आपको मैं एक होमवर्क देता हूं यहाँ पर, अगर समझ गए। मैं आपसे कह रहा हूं कि भाई फाइव ईयर्स का यहाँ पर बताइए रेशियो क्या होना चाहिए, और बहुत टफ नहीं है, आप निकाल सकते हो, आप इसको स्लैब मेथड से ही कर सकते हो और वेरीफाई कर सकते हो, ठीक है। तो ये आपको मैं होमवर्क दे रहा हूँ कि इसको आप लोग करेंगे और कमेंट पे बताएंगे। अब जरा मैं इसके क्वेश्चन पे आता हूँ, देखो समझो क्या होगा। जैसे यहाँ बोला गया था, फिर से देख लो भाई क्लियर है सबको कि नहीं, दो साल के लिए टू वन, तीन साल के लिए कितना थ्री थ्री वन, और चार साल के लिए कितना हो जाएगा फोर सिक्स फोर वन। दो साल के लिए टू वन, थ्री साल के लिए, थ्री इयर्स के लिए थ्री थ्री वन, और चार साल के लिए फोर सिक्स फोर वन। तो भाई अब यहाँ पर क्या बोला गया, यहाँ कहते हैं तीन साल थे और दो साल थे, प्रिंसिपल कितना है चेंज हो गया, प्रिंसिपल कुछ भी हो सकता है, छः हज़ार हो गया यहाँ पर प्रिंसिपल, देखो भाई छः हज़ार प्रिंसिपल हो गया, और रेट है कितना फाइव परसेंट। तो हमें चाहिए दो साल और तीन साल। तो देख मेरे भाई दो साल पे क्या होगा और तीन साल पे क्या होगा, या थोड़ी सी जगह बचा लो यार।
तीन साल, यहाँ पर लिख लो। अच्छा दो साल का रेशियो क्या पड़ा हुआ है आप लोगों ने? टू वन। थ्री इयर्स का रेशियो क्या पड़ा हुआ है अभी? थ्री थ्री वन। मतलब इसका बिल्कुल रट्टा मार लो, फिर से एक बार देखो मेरे साथ बोलो। दो साल two one, three years three three one, four years four six four one. याद हुआ? नहीं याद हुआ? फिर से बोलो, रिपीट करो जहां पे हो वहीं पे। Two one two years, three three one three years, four six four one four years, two years two one, three years three one, three three one and four years four six four one. रट्टा पड़ गया होना चाहिए अभी तक। तो अभी जरा देखो क्या होगा यहाँ पर। आपने कहा कि सर इतना तो बन गया, अब जरा बनाते हैं। प्रिंसिपल सिक्स थाउजेंड का पहले साल के लिए फाइव परसेंट। अच्छा, अब सिक्स थाउजेंड प्रिंसिपल है, प्रिंसिपल सिक्स थाउजेंड है और रेट है फाइव परसेंट। तो यार एक साल की बात करें तो इसका पाँच परसेंट, छः हज़ार का दस परसेंट कितना होता है? कई बार लोग पाँच परसेंट निकालने में भी टाइम लेते हैं। छः हज़ार का दस परसेंट कितना होता है? छः सौ। तो पाँच परसेंट कितना होगा? तीन सौ। ठीक है, और इसका पाँच परसेंट कितना हो जाएगा? तीन सौ का पंद्रह। और इसका भी पाँच परसेंट कितना हो जाएगा? सेवन पॉइंट फाइव। ठीक है, सेवन पॉइंट फाइव नहीं, point seven five, right, point seven five. अच्छा देखो अभी क्या होगा, अगर आपको टू इयर्स का यहाँ पर इंटरेस्ट निकालना है तो अभी मैं थोड़ा बता रहा हूँ बेसिक वे में, इसको भी आप बेसिक ही समझिएगा, इसको और शॉर्ट कर सकते हैं। तो टू इंटू थ्री हंड्रेड कितना होगा? Six hundred plus one into fifteen कितना होगा? फिफ्टीन होगा। तो ये आपके लिए क्या आ गया? छः सौ पंद्रह। ये आपके पास बन गया दो साल का इंटरेस्ट। तीन साल की जब बात करते हैं तो क्या होगा, देखो यहाँ पर थ्री इंटू थ्री हंड्रेड कितना होता है ये नाइन हंड्रेड, फिर थ्री इंटू कितना फिफ्टीन, ये कितना होता है फोर्टी फाइव, और plus one into point seven five कितना होगा, ये पॉइंट सेवन फाइव ही हो जाएगा। तो इसको हम बोल सकते हैं कि सर ये हो गया nine hundred forty five point seven five. अब आप इन दोनों का डिफरेंस ले लें, nine hundred forty five point seven five और सिक्स हंड्रेड फिफ्टीन, बिकॉज ये टू ईयर्स का इंटरेस्ट आ गया, ये थ्री ईयर्स का आ गया है। तो यहाँ से आप जब डिफरेंस लेंगे तो वैल्यू क्या आ जाएगी आपके लिए, ये आपके पास कितना आएगा पॉइंट सेवन फाइव जीरो, और यहाँ पर क्या हो जाएगा three three zero point seven five. जो ऑप्शन नंबर सी है ये आपका यहाँ पर आंसर बन जाएगा। क्लियर है कि नहीं? तो ये तो हुआ एक तरीका करने का, सभी लोग समझ गए। टू वन से टू इयर्स का निकाला, थ्री थ्री वन रेशियो से थ्री इयर्स का निकाला और उनका डिफरेंस ले लिया। अब इस मेथड को भी आप और सिंप्लीफाई कर सकते हो। ये कैसे कर सकते हो समझो जरा, यहाँ पर कुछ बेसिक चीज़ें देखो, ध्यान से समझना है इस चीज़ को आप लोग। फिर से थोड़े से जगह खाली करते हैं। मैं कहता हूँ इतना सब आपको करने की नीड ही नहीं है, जितना आपने किया ना इतना करने की कोई नीड नहीं थी, आप डायरेक्टली इस चीज़ को देख सकते थे कुछ इस तरीके से। एक बात बताना, ये जो टू वन रेशियो है या जो थ्री थ्री वन रेशियो है या ऊपर लिखी इससे रिलेटेड जो वैल्यूज़ हैं, जैसे कि ये तीन सौ है, ये पंद्रह है, ये दशमलव सात पाँच पॉइंट सेवन फाइव है, ये सबके सब रिलेट तो एक ही बेस से करते हैं ना, जहाँ प्रिंसिपल पाँच हज़ार और रेट पाँच परसेंट है। तो मैं कहता हूँ मैं पहले यहाँ पर निकालूंगा टू इयर्स का, फिर निकालूंगा थ्री इयर्स का और फिर उनका डिफरेंस लूंगा। तो क्यों ना मैं डायरेक्टली रेशियो का ही डिफरेंस ले लूँ।
बात समझ में आ रही क्या बोल रहा हूँ? मैं कह रहा हूँ ये अलग अलग टू इयर्स और थ्री इयर्स का निकालो ही मत, आप compound interest निकालो ही मत, आप डायरेक्टली इसका यहीं से डिफरेंस ले लो। कैसे? मैं कहता हूँ आप टू और वन का डिफरेंस लो, सॉरी टू और थ्री का डिफरेंस लो, कितना आएगा वन, और थ्री और वन का डिफरेंस लो, ये भी कितना आएगा टू, ये आ जाएगा टू। और इधर कुछ लिखा नहीं तो जीरो कंसिडर कर लो, तो यहाँ पर डिफरेंस वन ही आ जाता है। अभी आप लोग क्या करें, आप डायरेक्टली यहीं से देख लें भाई कि डिफरेंस बन पा रहा है कि नहीं। तो ये डिफरेंस कुछ ऐसा बनेगा अपने पास अभी, देखो सेम आंसर आएगा, जरा सा भी फर्क नहीं होगा। आप कहेंगे कि सर ये जो थ्री है इसका मल्टीप्लाई किससे, थ्री हंड्रेड से, तो थ्री इंटू, सॉरी यार थ्री हंड्रेड कहाँ बोल रहा हूँ, ये जो डिफरेंस है ना डिफरेंस को लेंगे, वन का मल्टीप्लाई किससे, थ्री हंड्रेड से, तो ये थ्री हंड्रेड हो गया। टू का मल्टीप्लाई किससे, फिफ्टीन से, तो फिफ्टीन टू ज़ा थर्टी हो गया। और वन का मल्टीप्लाई किससे, पॉइंट सेवन फाइव से, तो ये पॉइंट सेवन फाइव हो गया। तीनों को ऐड कर दीजिए तो क्या यहाँ से भी ये three thirty point seven five बन जाता है, तो ये आपका यहाँ पर आंसर हो जाएगा। तो ये आपका क्या हुआ, ये मेथड टू हुआ। देखो चीज़ें वही हैं, बस क्या है कहीं पर आप इसको थोड़ा जल्दी कर लेते हो, कहीं पर आपको टाइम लगता है। इसी को मैं कहूँ अगर कि आप इसको बिना पेन उठाए भी कर सकते हैं तो क्या होगा, बिना पेन उठाए ये सब लिखना भी नहीं है, आपको केवल चीज़ें पता होनी चाहिए। तो अगर सर ये तो बहुत अच्छी बात है, आओ समझो बिना पेन उठाए भी कैसे कर सकते थे। इसको मैं फिर से यहाँ से हटाता हूँ चीज़ों को, ठीक है। जरा देखो मुझे एक बात बताओ कि यहाँ पर जो इनके बीच डिफरेंसेस आने वाले हैं वो डिफरेंसेस आपको क्लियर हैं कि नहीं है? किस तरीके से भाई आपको ये पता है कि थ्री और टू के बीच जो डिफरेंस आएगा ये कितने का होगा, वन का। मैं वैल्यू निकालने को कहीं नहीं रहा हूँ। थ्री और वन में डिफरेंस कितने का होगा, टू का होगा, और यहाँ पर डिफरेंस वन का होगा। अब मुझे एक बात दिख रही कि यार यहाँ की वैल्यू यहाँ की वैल्यू छोड़ो, यहाँ से जब मल्टीप्लाई कराएंगे तो लास्ट में पॉइंट सेवन फाइव बनना होगा। क्या ये बात क्लियर है? जो लास्ट में पार्ट होगा इसका वो पॉइंट सेवन फाइव होगा, ये बात कंफर्म है कि नहीं? कंफर्म है? अगर कंफर्म है तो देखो ऑप्शन नंबर डी के लास्ट में पॉइंट सेवन फाइव नहीं बनता, पॉइंट जीरो जीरो बनता है। ऑप्शन नंबर बी के लास्ट में पॉइंट सेवन फाइव बनता है और ऑप्शन नंबर ए पर भी बनता है। बट यहाँ देख पा रहे हो डिफरेंस इतना कम है, इतना कम है कि ये बन ही नहीं सकता यार, मतलब बिल्कुल नहीं बन सकता है डिफरेंस, ये तो बहुत ही कम फर्क चला जाता है, ठीक है। तो आपका ऑप्शन नंबर सी ये आंसर हो जाता है यहाँ पर। तो आप इसको अप्रोक्सीमेशन से भी मार सकते थे, और नहीं भी अगर करना चाहो तो इतना कोई बड़ा मेथड नहीं है, आप इतना कर सकते हो, राइट। बड़ा कब है? बड़ा तब है जब आप इसको बिल्कुल बेसिक मेथड से कर रहे हो। तो आई थिंक ये क्लियर होगा। टू इयर्स का रेशियो टू वन, थ्री इयर्स का थ्री थ्री वन, फोर इयर्स का फोर सिक्स फोर वन, फाइव इयर्स का होमवर्क है। और आगे बढ़ते हैं, एक और क्वेश्चन देखते हैं। समझिएगा ये किसी भी चीज़ के लिए वर्क कर सकता है। कुछ मिथ्स होते हैं कि सर ये हमेशा दो साल, तीन साल, चार साल इसी पे लगेगा। नहीं, ऐसा नहीं है। ये हमेशा एन की किसी रिस्पेक्टिव वैल्यू के लिए रखता है, चाहे वो एन की वैल्यू थ्री हो, चाहे फोर हो, चाहे टू हो, इन रिस्पेक्टिव वैल्यूज के लिए लगता है। या आप हाफ ईयरली, क्वार्टरली, एनुअली कैसा भी ले सकते हैं। क्या बोल रहा हूँ, क्वेश्चन से समझते हैं।
ये देखिए यहाँ बोला compound interest on a sum of rupee five thousand at eight percent per annum for nine month. भाई प्रिंसिपल पाँच हज़ार, रेट आठ परसेंट, टाइमिंग नौ महीने की, and interest is compounded quarterly. भाई जरा एक बात बताओ, क्वार्टरली का मतलब क्या होता है? पूरे ईयर में होते हैं आपके ट्वेल्व मंथ, और अगर क्वार्टरली की बात करें तो इस पे क्या हो जाएगा, बाई फोर, चार पार्ट्स। तो यहाँ पर हम तीन तीन महीने की बात करेंगे अगर क्वार्टरली की बात करते हैं, सभी को पता भी है। तो अगर हम नाइन मंथ की बात करें तो यहाँ पर कितने क्वार्टर्स हो जाएंगे? क्या यहाँ पर तीन क्वार्टर्स आ जाएंगे? हाँ, नाइन मंथ में थ्री क्वार्टर्स आ जाएंगे, तिमाही बोलते हैं ना इसको, हाँ तीन तिमाहियाँ आ जाएंगी, ठीक है। तो एन की वैल्यू अगर थ्री आ गई तो अब आप इसके अकॉर्डिंग क्या करेंगे, आप यहाँ पर भी इस रेशियो को लगा सकते हैं। एन की वैल्यू कंफर्म होनी चाहिए, आपको इसका कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए, केवल ईयर्स पे नहीं मंथ पे भी लगा सकते हैं। मैं अगर इसको मंथली कैलकुलेट करें ना रेट ऑफ इंटरेस्ट, और मुझसे तीन महीने का बोले तो भी मैं इसको लगा सकता हूँ, चार महीने का बोले तो भी लगा सकता हूँ। थोड़ा सा यहाँ पर रेट के बारे में भी जान लीजिए। रेट आपने बोला कि सर ये एट परसेंट पर एनम है, आठ प्रतिशत वार्षिक है, और जब आप नाइन मंथ की बात करते हैं और उस पर भी आप बोलते हैं क्वार्टरली ले रहे हैं, तो ईयर के आपने फोर पार्ट्स कर दिए, तो भाई रेट क्या हो जाएगा आपके पास, एट परसेंट पर एनम था ना, तो अगर मैं क्वार्टरली बात करूं तो ये टू परसेंट पर एनम हो जाएगा, ठीक है। क्वार्टरली होगा आपके लिए टू परसेंट पर एनम। इसका भाई आप लोग हमेशा ध्यान रखेंगे कि जो रेट है और जो आप एग्जैक्ट टाइमिंग लेके चल रहे हैं वो मैच करने चाहिए, ठीक है। तो टू परसेंट के रेट से हम लोग कैलकुलेट करेंगे। एन की वैल्यू यहाँ पर थ्री है, तो यहाँ पर आप बोलेंगे कि हम इसका रेशियो लेंगे थ्री थ्री वन, और इधर देखो फिर क्या होगा कि भाई अपने को चाहिए पाँच हज़ार का दो परसेंट, पाँच हज़ार का दो परसेंट कितना होगा, पाँच हज़ार का दो परसेंट आपके पास होता है सौ, हंड्रेड हो गया। फिर इसका दो परसेंट कितना होगा, टू हो गया, और इसका भी दो परसेंट कितना हो जाएगा, पॉइंट जीरो फोर हो जाएगा। अब कई लोगों को हो सकता है यहाँ पर आंसर दिख गया, उन्होंने कह दिया सर अपने को यहीं से दिख गया कि ऑप्शन नंबर सी आने वाला है, बिकॉज पॉइंट जीरो फोर ने चीज़ें क्लियर कर दी। बट आप इसको थोड़ा कर लें, सभी लोग करके देख लें, ये कितना होगा, थ्री इंटू हंड्रेड तो थ्री हंड्रेड, फिर थ्री इंटू टू तो सिक्स, और प्लस पॉइंट जीरो फोर, तो ये क्या बन जाएगा आपके पास three hundred six point zero four. ये हो जाता है आपका इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर। क्या बात क्लियर है? तो ध्यान किस चीज़ का रखना है कि आप n equals two three four के लिए यूज़ कर सकते हैं, बस माइंड अप्लाई करिएगा, कोई रटा हुआ प्रोसेस लेके मत चलिएगा कि केवल ईयर्स पे लगेगा। उसके बाद टाइमिंग का ध्यान दें, टाइमिंग मतलब एन की वैल्यू कितनी होने वाली है, और साथ ही साथ रेट का भी ध्यान दें, रेट आपके टाइमिंग के साथ मैनेज होना चाहिए। कहीं ऐसा ना हो कि आप रेट जो है वो पर एनम लेके चल रहे हैं, लेकिन जो कैलकुलेशन है वो आप सिक्स मंथ पे कर रहे हैं, ठीक है। तो इस पर कोई डिफरेंस होने नहीं चाहिए। चलो एक और क्वेश्चन करके दिखाइए आप लोग, इसको दिखाइए क्या होगा। आई थिंक समझ गए होंगे सारी चीज़ें यहाँ पर कि what would be the compound interest obtained on amount of rupee, कितना आपके पास ट्वेंटी थाउजेंड है, at rate fifteen percent per annum for four years. Simple है ना यार, चार साल पे। फॉर्मूले से अगर करोगे या फिर आप इसको सॉल्व करोगे स्लैब मेथड से तो टाइम टेकिंग होगा। अभी जो मेथड है, फायदा क्या है इसका कि आप सिंगल लाइन पे सब कुछ बता सकते हो।
एक ही लाइन पे आप एस आई भी निकाल सकते हो, सॉरी एस आई नहीं, यहाँ पर अभी वो चीज़ें मैंने आपको नहीं बताई। एक ही साल पे आप दो साल का सी आई निकाल सकते हो, तीन साल का सी आई निकाल सकते हो या चार साल का सी आई निकाल सकते हो, ठीक है। तो क्या होगा भाई यहाँ पर principal is twenty thousand, rate is fifteen percent per annum और बात करी गई है चार साल के बाद। तो इसकी अगर बात करें तो रेशियो क्या होगा चार साल के लिए, एन इक्वल्स फोर के लिए रेशियो क्या होता है हमारे पास, फोर सिक्स फोर वन ये रेशियो होता है। और बीस हज़ार का पंद्रह परसेंट कितना हो जाएगा, देखो जैसे सबसे पहले बीस हज़ार का पंद्रह परसेंट तो कितना होगा तीस दो जीरो और ले रहे ना इतना, बीस हज़ार का पंद्रह परसेंट, तो ये देखो सिंपल से है यार, बीस हज़ार, इस पर मत कंफ्यूज होना कोई भी, बीस हज़ार सही लिखा है, इसका पंद्रह परसेंट, तो सिंपली समझ लिया करो दो जीरो तो सीधे ही जा रहे हैं, और पंद्रह गुणे तीस कितना हो गया तीन सौ, एक जीरो और। अब फिर अपने को अगले साल पे अगर जाना है तो फिर से इसका पंद्रह परसेंट निकालना पड़ेगा। तो देखो सिंपली समझो यार, दो जीरो तो ऑलरेडी हट गए ना, पंद्रह गुणे तीस बचा तो ये साढ़े चार सौ हो गया। फिर इस पे क्या चाहिए होगा अपने को, फिर से पंद्रह परसेंट चाहिए होगा, और अगले पे जाना है तो फिर से पंद्रह परसेंट चाहिए होगा। ये जो पॉइंट की कैलकुलेशन है इतना देख लिया करो कि इसकी अपने को नीड पड़ भी रही है या फिर कैलकुलेशन पे नीड नहीं पड़ रही। नीड पड़ रही है तो आपको वहाँ पर आंसर निकालना पड़ेगा, और नहीं पड़ रही है तो बहुत ही अच्छी बात है, कई बार आप इसको पॉइंट पर भी लगभग सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखें क्या होगा, वैल्यूज को रख लें, अपने को देखना है कि हम लोग लगभग मार पाएंगे या फिर यहाँ पर नहीं मार पाएंगे। तो चार गुणे तीन हज़ार ये कितना हो गया बारह हज़ार, छः गुणे साढ़े चार सौ, छः गुणे साढ़े चार सौ कितना होता है सत्ताईस सौ, और प्लस चार गुणे इधर क्या वैल्यू आएगी भाई, इधर ये वैल्यू आएगी साढ़े चार सौ गुणे पंद्रह बटे में कितना हो जाएगा आपके लिए सौ। तो ये जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, पाँच से ये कितने बार कैंसिल हो गया दो बार, और ये कितना हो गया तीन बार। अब ये पैंतालीस का ट्रिपल कितना हो जाता है, पैंतालीस का triple one hundred thirty five upon two, ठीक है। तो one hundred thirty five upon two, अब इसको पूरा ही मत करना यार, one thirty five upon two कर रहे हैं, इसका जस्ट डबल हो जाएगा, ठीक है। तो दो सौ सत्तर बचेगा यहाँ पर, और दो सौ सत्तर गुणे कितना होगा, पूरा तो पहले ही हो चुका है, और प्लस कितना होगा यहाँ पर। अब देखो इधर क्या होगा, वैल्यू और छोटी हो जाएगी, वैल्यू यहाँ पर और छोटी हो जाएगी, तो आप इस पर लगभग पे आंसर देख सकते हैं कि लगभग आंसर इसका यहाँ पर कितना जाने वाला है, ठीक है। देखो बारह हज़ार तेरह चौदह, चौदह हज़ार सात सौ प्लस दो सौ सत्तर और, ठीक है, दो सौ सत्तर और अगर हो गया तो मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पर आपका आंसर बन पा रहा है। ये देख लो क्या ऑप्शन नंबर ए होगा। तो अभी के, अभी कैलकुलेट करो, यहाँ की भी कैलकुलेशन चाहो तो देख लो, वैसे मुझे यहाँ देख चुका है, नन ऑफ दिस बहुत कम केस में होता है यहाँ पर आंसर। तो चेक करके बताइए मुझे क्या ऑप्शन नंबर ए होगा यहाँ पर या ऑप्शन नंबर डी होगा, बिकॉज ये जो ऑप्शन नंबर बी है बहुत दूर हो गया है, ऑप्शन नंबर सी बहुत दूर हो गया है, ठीक है। तो कमेंट करके बता दो ऑप्शन नंबर ए सही है या फिर ऑप्शन नंबर डी सही है। एज अ होमवर्क मान सकते हैं आपके लिए, थोड़ा बहुत कैलकुलेट करो यार, ठीक है। तो ये समझ में आया फोर सिक्स फोर वन, बस कैलकुलेशन थोड़ा यहाँ पर अपनी आप लोग सही रखें, जितना सही आपकी कैलकुलेशन होगी उतना सही आपके लिए होगा। अभी कमेंट करो यार, मैं रुका हुआ हूँ, ठीक है, कमेंट करो और बताओ क्या, मुझे कोई जल्दी नहीं है, क्या बनना चाहिए यहाँ पर।
जल्दी चेक करो और बता दो मुझे, कमेंट कर देना, ठीक है। चलो टाइम वेस्ट नहीं करना, अगला क्वेश्चन जल्दी से ये करके देखो क्या होगा, थोड़ा सा डिफरेंट है। कि कह रहे हैं the compound interest on a sum of money for three years at the rate of five percent per annum is two fifty two point two zero and the simple interest on the same sum at the same rate for the same time is what. कह रहे हैं ब्याज की पाँच प्रतिशत दर पे किसी धन पे तीन वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज दिया है दो सौ बावन दशमलव दो जीरो, तो इस धन पे इसी दर पे समान समय पर साधारण ब्याज क्या होगा, ये आप लोगों से यहाँ पर पूछा गया है, ठीक है। इस धन पे इसी दर पे साधारण ब्याज यहाँ पर क्या होने वाला है, जल्दी ट्राई करके इसको देखो। यहाँ पर भी क्या होता है, लोग कैलकुलेशन पे ही रोते हैं कि सर वो फाइव परसेंट के अकॉर्डिंग स्लैब मेथड के कैलकुलेशन करेंगे तो क्या होगा। यहाँ कुछ नई चीज़ें हैं, चलो जल्दी से देखो और बताओ पहले मुझे क्या होने वाला है। रेट फाइव परसेंट, यही काफ़ी सारी चीज़ें आपके लिए डिफाइन कर देगा। देखो यार रेट फाइव परसेंट, कई बार क्या होता है ना कि आप हमेशा चीज़ को हंड्रेड लेकर नहीं चलेंगे, बिकॉज जरूरी नहीं यार कहीं हमेशा हंड्रेड से आसान पड़े। जैसे रेट यहाँ तो फाइव परसेंट है तो कई बार लोग इसको सॉल्व करने में कोई गलती नहीं भी करते, बट अगर मान लो रेट यहाँ पर मैं आपको sixteen whole two by three percent दे दूँ, या फिर मैं आपसे बोल दूँ कि जो रेट है यहाँ पर ये कितना है fourteen whole two by seven percent है, तो ऐसे केस में अगर आप हंड्रेड लेकर चलोगे तो बहुत दिक्कत आ जाएगी ना। या मैं रेट अगर आपको साढ़े बारह परसेंट दे दूँ, ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट दे दूँ, तो यहाँ पर इनको सॉल्व करने में काफ़ी दिक्कत आती है यार कि हम लोग कितना सॉल्व करेंगे इसको, तो बहुत टफ हो जाएगा स्लैब मेथड से हंड्रेड मान के अगर करेंगे तो। यहाँ पर कुछ चीज़ें होती हैं यार कि आप लोग इस पर कई बार रेट के अकॉर्डिंग प्रिंसिपल भी कंसीडर किया करते हो, ठीक है। रेट के अकॉर्डिंग आप लोग प्रिंसिपल भी कंसीडर करते हो। अब जरा इस चीज़ को समझो यार, जैसे रेट फाइव परसेंट है, मुझे बताओ फाइव परसेंट की आपको फ्रैक्शनल वैल्यू कितनी पता है? फाइव परसेंट की फ्रैक्शनल वैल्यू क्या ये वन अपॉइंट ट्वेंटी है? तो यहाँ समझिए आप प्रिंसिपल क्या लेट करेंगे। हमेशा समझ लो कि कभी भी अगर रेट के अकॉर्डिंग मानना हो तो आपको अगर एक साल की कैलकुलेशन करनी है तो प्रिंसिपल को आप हमेशा ट्वेंटी कंसीडर कर लिया करें। अगर आपसे वन ईयर की बात करी गई है तो प्रिंसिपल को जो यहाँ डिनोमिनेटर पे वैल्यू मिलती है यही कंसीडर कर लें। अगर कभी भी आपसे टू ईयर्स की बात करें तो यहाँ पर जो प्रिंसिपल कंसीडर करना है आप ट्वेंटी का स्क्वायर कंसीडर कर लें, तो यहाँ पर कितना कंसीडर करेंगे आप लोग, फोर हंड्रेड। और अगर कभी आप लोग को थ्री इयर्स के लिए बात करनी है तो प्रिंसिपल जो कंसीडर करेंगे ट्वेंटी का क्यूब कंसीडर करेंगे, तो ट्वेंटी का क्यूब कितना हो जाएगा, एट थाउजेंड, ठीक है, एट थाउजेंड, एक जीरो ज़्यादा हो गया, कम करो इसको, एक जीरो ज़्यादा था। अच्छा चार साल के लिए बात करें तो ट्वेंटी की पावर फोर, तो सिक्सटीन के बाद कितने जीरो हो गए, फोर टाइम्स जीरो। तो इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखें कि कभी भी अगर अपने को रेट के अकॉर्डिंग लेना पड़ता है प्रिंसिपल, तो कुछ इस तरीके से चीज़ें हमारी यहाँ पर काम करेंगी। क्लियर है? मेरे अकॉर्डिंग सभी लोग समझ गए होंगे। अच्छा और एग्जांपल देख लो, जैसे मान लो आपको कभी sixteen whole two by three percent rate दिया और इसके अकॉर्डिंग आपको प्रिंसिपल कंसिडर करना है, तो अगर वन ईयर के लिए चाहिए तो sixteen whole two by three percent का फ्रैक्शन क्या होता है, one upon six. One year के लिए चाहिए तो प्रिंसिपल यहाँ पर आप कंसिडर करिए सिक्स।
टू इयर्स के लिए अगर आपको लेना है तो कंसिडर करिए यहाँ पर सिक्स का स्क्वायर मतलब कितना, थर्टी सिक्स। थ्री इयर्स के लिए अगर आपको लेना है तो यहाँ कंसिडर करिए सिक्स का क्यूब, और सिक्स का क्यूब कितना आता है, टू वन सिक्स। इस तरीके से कैलकुलेशन बहुत आसान होती है। क्या बात कर रहा हूँ, डायरेक्टली समझ जाओगे अभी। तो इसको मैं थोड़ा अब यहाँ से हटा रहा हूँ, ठीक है, समझ गए ना इस चीज़ को। आ जाओ अपने क्वेश्चंस पे। यहाँ पर अपने को फाइव परसेंट बात करी थी और बोला गया था कि एन की वैल्यू कितनी है, थ्री है। तो आपको पता होना चाहिए एन की वैल्यू थ्री के लिए अभी हम लोग क्या कंसिडर करेंगे, एट थाउजेंड लेंगे। अभी अभी डिस्कस किया ना, प्रिंसिपल यहाँ पर आप लोग एट थाउजेंड यहाँ पर ले लेंगे। अब देखिए यार भाई मेरे, अगर प्रिंसिपल यहाँ पर एट थाउजेंड हो गया, प्रिंसिपल एट थाउजेंड, तो अगर हम बात करें वन ईयर की, मैं इसको करता हूँ कैसे, स्लैब मेथड से ही करके बताता हूँ। अगर मैं बात करता हूँ वन ईयर की, तो इसका वन बाई ट्वेंटी निकाल देना है अपने को, फाइव परसेंट मतलब वन बाई ट्वेंटी निकाल देना है। और देखो एट थाउजेंड का वन अपॉन ट्वेंटी कितना हो जाना है, कई बार डायरेक्टली करने मुझे डर लगता है, कई बार लोगों के ऊपर से निकल जाता है, तो कितना हो जाता है ये फोर हंड्रेड हो जाता है। क्या क्लियर है कि वन ईयर के लिए जो आपको मिलेगा इंटरेस्ट ये फोर हंड्रेड मिलेगा। सेकेंड ईयर पे जाएंगे तो आप स्लैब मेथड से समझ चुके हैं कि यहाँ पर ये वैल्यू तो फिक्स रहती है, तो फोर हंड्रेड तो रहेगा ही, साथ ही साथ इसका फाइव परसेंट, तो फाइव परसेंट भी टाइम वेस्ट नहीं करना है, वन अपॉन ट्वेंटी कर दो इसको, कितना बन जाएगा फोर हंड्रेड का वन अपॉन ट्वेंटी, तो ये ट्वेंटी बन जाता है। अच्छा थर्ड ईयर पे जब जा रहे हैं तो कितना होगा आपके पास, फोर हंड्रेड तो होगा ही, प्लस देखो ट्वेंटी यहाँ से ट्वेंटी यहाँ से, तो क्या यहाँ पर फोर्टी हो जाएगा, और प्लस इसका भी आर परसेंट यानी कि इसका भी वन अपॉन ट्वेंटी, तो कितना होगा, वन होगा यहाँ पर। अभी जरा देखो इंटरेस्ट की सारी की सारी वैल्यूज अपने पास क्या बन चुकी हैं। इंटरेस्ट की टोटल वैल्यूज जो बनी है अपने पास वो अब कुछ इस तरीके से हैं कि सर यहाँ पर ये चार सौ, ये चार सौ, ये चार सौ, तो बारह सौ हो गया, ये बीस, ये चालीस, तो बारह सौ साठ हो गया, और ये एक और, तो टोटल तीन साल का जो सी आई बना वो बारह सौ इकसठ बना। क्लियर है बात। अब इन्होंने क्या बोला है कि तीन साल का सी आई, मेरे अकॉर्डिंग जो सी आई है टोटल वो कितना बनता है, सी आई फॉर थ्री ईयर्स, मेरे अकॉर्डिंग जो बन रहा है वो बन रहा है ट्वेल्व सिक्सटी वन यूनिट, और क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ये किसके इक्वल है, two fifty two point two zero के। तो मुझसे कह रहा है कि इस धन पे इसी समय पे साधारण ब्याज क्या होगा। साधारण ब्याज यानी क्या, केवल ये वाला पोर्शन, ये जो दिख रहा है ना, ये ब्रैकेट डब्बे के अंदर जो बना रहा हूँ, यही तो साधारण ब्याज होता है। तो क्या ये ट्वेल्व हंड्रेड की वैल्यू पूछ रहे हैं आपसे कि भाई बताइए ट्वेल्व हंड्रेड की वैल्यू क्या होगी, एस आई मतलब ट्वेल्व परसेंट ट्वेल्व हंड्रेड की वैल्यू क्या होगी। तो आप क्या बोलोगे, देख भाई थोड़ा ध्यान से, इधर से इधर देखो क्या हो रहा है, इधर से इधर, क्या मैं यहाँ पर ये बोल सकता हूँ आप लोगों को कि ये कितने गुने पे गया हुआ है, कितने गुने पे, जरा देखो ध्यान से, दो सौ बावन से बारह सौ इकसठ कितने गुने पे गया हुआ है। क्या मैं बोल सकता हूँ यहाँ से यहाँ वैल्यू फाइव टाइम्स पे गई हुई है, या ये बोल सकते हैं कि इधर से इधर जब जाते हैं तो वैल्यू में फाइव का डिवीजन रहता है, कुछ भी बात बोल सकते हो ना कि बारह सौ इकसठ है पाँच का भाग दे दो आप लोग तो कितना आएगा, दो सौ बावन आएगा। तो आपसे अगर यहाँ पूछा गया कि बारह सौ की वैल्यू क्या होगी, तो आप इधर क्या करो, फाइव से इधर डिवीजन कर दो, तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी आप लोगों के लिए, दो सौ कितना, यहाँ पर क्या ऑप्शंस गायब हो गए हैं क्या? चलो कोई नहीं, 240, ठीक है, तो 240 हो जाएगी कि नहीं? तो ये जो होगा आपका 240, ये आपका हो जाएगा एसआई, और यही आंसर है। इजी है ना, इजी है। चलो कुछ लोग का भी डाउट रहा, डाउट रहा तो फिर से जरा एक बार इसको समझते हैं। देख लो मैं इसको पूरा हटा रहा हूँ, फिर से एक बार करके दिखाता हूँ, अच्छे से समझो इस चीज़ को। चलो भाई जल्दी से हट जाओ। अब मैं लिखूंगा थोड़ा सा कम, थोड़ा थोड़ा कम लिखूंगा, जितना पिछली बार लिखा था उतना नहीं। फिर से समझो इस चीज़ को, कई बार लोग के <laughs> दिमाग के ऊपर से निकल जाता है। और अच्छा क्वेश्चन है यार, आप क्वेश्चन एक कम कर लो उसमें कोई दिक्कत नहीं है, बट जितना भी पढ़ो ना वो सॉलिड पढ़ाई होनी चाहिए आपकी। चलो आपसे का प्रिंसिपल 8000 लिया था। अब अगर एक साल की बात करते हैं तो इस 8000 का कितना, एक बटे बीस यानी कितना बना था, 400 बना था। तो स्लैब मेथड आपको क्लियर है कि इधर भी 400 आएगा, इधर भी 400 आएगा। अगर तीन साल की बात करते हैं, पहला स्लैब हमेशा बराबर होता है और ये जो आता है आप लोगों के लिए यही आपका एसआई होता है, पता है ना। तो अगर आपसे कोई यहाँ पर पूछे कि भाई एसआई कितना होगा, तो आपने कहा सर एसआई जो यहाँ पर होगा वो होगा 1200। सीआई पे आते हैं, इधर जो होगा इंटरेस्ट, इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट, तो यहाँ पर 400 का भी एक बटे बीस करोगे तो ये कितना हो जाएगा, 400 का एक बटे बीस, ये होता है 20। इधर क्या होगा, इधर दोनों साल इस पर भी मिलेगा, इस पर भी मिलेगा, तो ये कितना हो गया 40, और प्लस इसका भी एक बटे बीस, तो इधर यहाँ पर ये वैल्यू आएगी, ठीक है, ये इसका एक बटे बीस है। तो आपने कहा ओवरऑल जो आपकी यहाँ से सी आई की वैल्यू बन रही थी ये कितनी बन रही थी, 1261, ठीक है, 1261 बन रही थी सी आई की वैल्यू, 1200, ये 40 20 60 और प्लस एक और। तो सी आई की जो वैल्यू है 1261 यूनिट, ये किसके इक्वल है, 252.20 के। भाई देखो मुझे यहाँ पर 5 से डिवीजन होता दिखाई दिया, तो अगर एसआई की बात पूछता है तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर भी 5 से डिवीजन कर दीजिए तो ये 240 बन जाता है और 240 आपका हो जाता है सिंपल इंटरेस्ट। क्लियर है बात? इसी टाइम ड्यूरेशन के लिए आप इसको निकाल सकते थे। दो साल के लिए एसआई पूछ सकता था तो आप यहाँ पे 800 निकाल सकते थे। किसी दूसरे साल के लिए केवल पूछता, केवल सेकंड ईयर के, तो आप 420 की वैल्यू निकाल सकते थे। कहीं पर भी देखिए 5 से डिवीजन हो रहा है, कुछ भी निकाल सकते थे यार, मल्टीपल चीजें निकालना यहाँ पॉसिबल है, बट मैं सबको डिस्कस नहीं कर रहा, आप इसके टुकड़े कर करके पता नहीं कितनी वैल्यूज निकाल लोगे। अभी कुछ चीजें मुझे क्लियर करके बताऊं। जो स्टार्टिंग पे चीज आपको बताना स्टार्ट किया था, क्या स्टार्ट किया था, 2 1 3 3 1 4 6 4 1, वो रेशियो क्लियर हुआ कि नहीं? वो रेशियो क्लियर हुआ, राइट। सबसे पहले बिल्कुल स्टार्टिंग पे लेके चलता हूं आप लोगों को, ठीक है। देखो हम लोगों ने पढ़ा था सबसे पहले 2 1 3 3 1 4 6 4 1, वो रेशियो आप सभी को क्लियर हो गया, उसका क्वेश्चन हम लोगों ने देखा था। सो ये वैल्यू थी आपके लिए, किस तरीके से हम लोगों ने रेशियो सीखा। दो साल के लिए 2 1, 3 साल 3 ईयर्स 4 3 3 1 और 4 ईयर्स के लिए 4 6 4 1। फिर सीखा कि ये केवल एन की वैल्यू के लिए ही नहीं होता, ये केवल किसी पर्टिकुलर ईयर के लिए नहीं है, आप एन की वैल्यू के लिए लगाते हैं। आप इसको ईयर्स पे भी लगा सकते हैं, आप इसी को क्वार्टरली भी लगा सकते हैं, आप इसी को हाफ ईयरली भी लगा सकते हैं, जैसे ये क्वेश्चन था आप लोगों के लिए, ठीक है। यहाँ पे ईयरली लगाया, कहीं पर इसी चीज़ को क्वार्टरली लगा लिया गया। क्वार्टरली कैसे, जैसे कि ये क्वेश्चन आपके लिए बना था, क्वार्टरली लिया। आप इसको हाफ ईयरली भी ले सकते हैं, वो भी पॉसिबल है। फिर हम लोगों ने ये देखा कि इसके बाद क्या बना, ये तो उसी का एक एप्लीकेशन था, ठीक है, बहुत सारी चीज़ें बन सकती थी। और इसके बाद हम लोगों ने ये क्वेश्चन सीखा जहाँ पर हम इसको रेट के अकॉर्डिंग प्रिंसिपल लेना सीखते हैं, ठीक है। अभी अगली क्लास में सोच रहा हूँ एक क्लास इस पर और ले लूँ यार, थोड़ी चीज़ें और डिस्कस कर लें, ऐसे मज़ा नहीं आएगा केवल, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपके लिए मैं होमवर्क छोड़ रहा हूँ, ठीक है। ये क्वेश्चन मैं आप लोगों के लिए होमवर्क छोड़ रहा हूँ। इस क्वेश्चन को आपको खुद से करना है और मुझे ये बताना है कि इसका आंसर कितना आएगा। क्वेश्चन पढ़ लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, अच्छे से समझ लीजिए, कोई इशू नहीं है यहाँ पर, ठीक है। तो देख लो जल्दी से भाई क्या होने वाला है। इसे आप सॉल्व करेंगे और सॉल्व करने के बाद इसका आंसर आप लोग कमेंट करके बताएंगे क्या आ रहा है, ठीक है। तो this one is homework, answer निकालें इसका और आंसर कमेंट सेक्शन पे लिख देना कितना आ रहा है, ठीक है। मैं आप लोगों को मिलूंगा इसके बाद अगले वीडियो पर। काम की बातें, चैनल सब्सक्राइब कर लेना, अपडेट मिलते रहेंगे, वीडियोस मिलते रहें, शेयर करते रहो फ्रेंड्स के साथ, और कोई नोटिफिकेशन ना मिस हो यार, बिकॉज ये जो यूट्यूब है ना आधे नोटिफिकेशन गायब कर जाता है। तो उसके लिए आप हमारे Facebook group, Facebook page, Telegram channel, इन सभी पे फॉलो कर लें। मैं तुरंत के तुरंत वीडियो स्टार्ट होने से पहले आपको वहाँ पर लिंक प्रोवाइड कर देता हूँ कि हाँ चलो भाई वीडियो आ गया है, आप लोग वहाँ पर स्टार्ट हो जाइए, आ जाइए आप सभी के सभी, ठीक है। और इन सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे दिए हैं, मेरे सारे सोशल मीडिया हैंडल्स भी डिस्क्रिप्शन पे दिए हैं, तो आप जाइए उन्हें फॉलो करिए। फॉलो करेंगे तो कोई भी अपडेट मिस नहीं होगा। मैं आप लोगों को मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो पर। और मेरे भाई पढ़ाई बहुत अच्छे से कर लो, प्रैक्टिस कर डालो, अदरवाइज कोई फायदा नहीं होगा जितनी चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ। तो मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो पर, बाय।